नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने इस यूट्यूब चैनल Educational Gallery में। आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ, मस्त और अपने अपने प्राय में व्यस्त होंगे। इस वीडियो में हम बच्चे chemistry, इनऑर्गेनिक chemistry का जो जिनका भी bsc part 1 या पार्ट 2 में chemistry subsidiary में बच्चे, उनके लिए हम ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन लाए हुए हैं रिवीजन के लिए। यदि आप ये टॉपिक पढ़ चुके हैं तो कुछ क्वेश्चन आप देख लीजिए कि आपका टॉपिक कितना, टॉपिक पे कितना पकड़ है, ठीक है, क्योंकि जो सब्सिडरी होगा ऑब्जेक्टिव फॉर्मेट में ही होगा बच्चे, तो टिक करना रहेगा। तो जितना ज़्यादा आप क्वेश्चन का प्रैक्टिस करके जाएंगे उतना ज़्यादा आपके लिए बेटर होगा। ओके, तो आइए हम शुरू करते हैं। कुछ तो डायरेक्ट क्वेश्चन है बच्चे, सीधे आंसर देना है। जहाँ एक्सप्लेन करने की जरूरत होगा थोड़ा बहुत हम एक्सप्लेन भी करेंगे, कहीं पर ट्रिक की जरूरत भी पड़ेगी बच्चे वहाँ हम आपको ट्रिक भी बताएंगे। तो अंत तक देखिए वीडियो, पूरा वीडियो। मैक्सिमम क्वेश्चन इसी में से रिपीट हो जाएंगे बच्चे। इनऑर्गेनिक chemistry में से अगर कुछ क्वेश्चन आएंगे तो अधिकतर इसी सीरीज में से आ जाएंगे। इसके बाद हम ऑर्गेनिक chemistry भी करेंगे, तो पूरा वीडियो अंत तक देखें, ठीक है बच्चे, आपका रिवीजन ही होगा। आइए शुरू करते हैं। फर्स्ट है the number of proton present in hydride ion. Hydride ion के अंदर प्रोटॉन कितना प्रेजेंट होता है? हाइड्राइड आयन किसको कहते हैं बच्चे? एच प्लस वाले को। जो भी एच प्लस आ जाए उसको हाइड्राइड आयन कहते हैं। तो हाइड्रोजन में आपको पता होगा एक इलेक्ट्रॉन एक प्रोटॉन होता है, लेकिन पॉजिटिव चार्ज आने पर मतलब एक इलेक्ट्रॉन चला गया तो बचा क्या, सिर्फ एक ही प्रोटॉन बचा। तो हाइड्राइड आयन कितना में कितना प्रोटॉन होगा बच्चे? Only one, option C correct है, फर्स्ट का C. Second, bond order is zero in, bond order zero किस में होगा? बॉन्ड ऑर्डर या तो आप सही ध्यान रख सकते हैं कि बॉन्ड ऑर्डर निकालने का फॉर्मूला क्या है बच्चे, तो bonding molecular orbital minus anti bonding A B M O, anti bonding molecular orbital upon two. B M O में कितना इलेक्ट्रॉन है माइनस ए बी एम ओ में कितना इलेक्ट्रॉन है, उसको दो से डिवाइड कर दीजिए, वही हो जाता है आपका बॉन्ड ऑर्डर, ठीक है। तो देखिए हीलियम की बात करें, हाइड्रोजन हीलियम, हीलियम में कितना है बच्चों, दो इलेक्ट्रॉन होता है, लेकिन हीलियम टू है तो मतलब फोर इलेक्ट्रॉन टोटल हुआ, टोटल फोर इलेक्ट्रॉन हुआ। दो इलेक्ट्रॉन बी एम ओ में जाएगा मतलब बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में जाएगा, दो electron anti bonding molecular orbital में जाएगा, तो दो माइनस दो जीरो, जीरो बटे दो जीरो, तो बॉन्ड ऑर्डर किसका जीरो हो गया बच्चे, बी का मतलब हीलियम का। ओके, नेक्स्ट देखते हैं, hybridisation in nickel in N I N S three का होल सिक्स प्लस टू। बहुत आसान क्वेश्चन है, निकल का हाइब्रिडाइजेशन पूछ रहा है बच्चे। तो सबसे पहले ऑक्सीडेशन स्टेट निकालेंगे, आपको हम निकालना सिखाए भी हैं। निकल का ऑक्सीडेशन स्टेट निकाल लीजिए, प्लस टू में है निकल यहाँ पर। ओके, इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखिए, इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होगा बच्चे, argon three D eight, argon three D eight, क्योंकि निकल का कितना होता है अट्ठाईस होता है, दो इलेक्ट्रॉन तो चला गया तो छब्बीस हुआ, अठारह आठ छब्बीस, थ्री डी एट हो गया बच्चे। थ्री डी एट को इलेक्ट्रॉन को इसके सबसेल में फिल, फिल कीजिए, थ्री डी सबसेल में जब फिल कीजिएगा तो एट तो फिल, थ्री डी तो भर चुका है, थ्री डी में आप इलेक्ट्रॉन जैसे फिल करेंगे ऐसे बच्चे, मान लीजिए थ्री डी सबसेल है, तो first, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh, eight, आठ को तो फिल हो चुका है बच्चे। तो अब हमको जो छः, छः जो यहाँ वैलेंसी है या जिसको लिगेंड कहते हैं, इसको कहाँ फिल करेंगे, तो अलग से बनाना पड़ेगा हमको। फोर एस, फोर पी और four D. Four S, four P, four D में जाएगा, इलेक्ट्रॉन फिल होगा तो हाइब्रिडाइजेशन क्या होगा बच्चे, छः है तो S P three D two, क्या हो जाएगा S P three D two. तो डी ऑप्शन सही है, S P three D two. Next देखते हैं, फोर्थ नंबर है horn silver is the important ore of. Horn silver किसका इंपॉर्टेंट ओर है, तो बच्चे सिल्वर। हॉर्न सिल्वर के नाम से सिल्वर को भी जाना जाता है, सिल्वर का इंपॉर्टेंट ओर है, ध्यान रखेंगे, डायरेक्ट क्वेश्चन है। फोर्थ का सी ऑप्शन सही है। फिफ्थ है in which compound all the three types of bond such as electrovalent, covalent and coordinate bonds are present. तो किस कंपाउंड में तीनों प्रकार के इलेक्ट्रोवेलेंट, कोवेलेंट और कोऑर्डिनेट बॉन्ड मिलते हैं, तो बच्चे वो है आपका N H four C L. Ammonium chloride जो होता है बच्चे N H four C L में कोऑर्डिनेट बॉन्ड भी है और इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड भी है। इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड किसको कहते हैं बच्चे, कोवेलेंट बॉन्ड भी है। कोवेलेंट शेयरिंग से बनता है। इलेक्ट्रो, इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड किससे बनता है बच्चे, एक कैटायन होना चाहिए, एक एनायन होना चाहिए, ओके, दोनों के बीच में मिलता है। और अमोनिया प्लस क्लोरीन जब N H four C L का हम तोड़ेंगे तो क्या बनेगा बच्चे, N H four plus plus C L minus. तो एक कैटायन है एक एनायन है, दोनों के बीच में इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड बन जाएगा। और अमोनिया और क्लोरीन में एक कोवेलेंट बॉन्ड भी बनता है। तो तीनों बॉन्ड प्रेजेंट किसमें, N H four C L में, ध्यान रखेंगे, बड़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन अक्सर पूछा जाता है कि किसमें तीनों बॉन्ड प्रेजेंट है, तो N H four C L, direct question है। सिक्स नंबर देखें, phosphorus shows maximum covalency in. Phosphorus maximum covalency कहाँ शो कर रहा है, तो मैक्सिमम कोवेलेंसी बच्चे S three P O two, S three P O two में मैक्सिमम कोवेलेंसी शो कर रहा है, ओके। नेक्स्ट सेवेंथ देखते हैं, the electronic configuration N N plus two, sorry M N plus seven, manganese plus seven का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होगा, तो मैंगनीज का सबसे पहले आप क्या पता कीजिए, एटॉमिक नंबर। मैंगनीज का एटॉमिक नंबर होता है बच्चे twenty five, okay, twenty five हुआ तो पहले मैंगनीज का लिखें, बताते हैं हम आपको। पहले मैंगनीज का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखें। मैंगनीज होता है बच्चे ट्वेंटी फाइव, तो ये होगा argon three D six four S two, sorry three D five होगा आर्गन, क्योंकि पच्चीस है, argon three D five four S two. हमको लिखना है एम एन प्लस सेवन का बच्चे, सात इलेक्ट्रॉन निकालना है तो पाँच इसमें से निकाल दीजिए, दो इसमें से निकाल दीजिए, तो सिर्फ क्या बचेगा, आर्गन का जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगा वही एम एन प्लस टू का भी, एम एन प्लस सेवन का भी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगा। अच्छे बच्चे समझ गए होंगे आप, आर्गन का जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगा वही मैग्नीज का भी होगा, तो ऑप्शन ए सही है।
ठीक है बच्चे, अच्छे से हम एक्सप्लेन कर दिए हैं। मैंगनीज प्लस सेवन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आप देख सकते हैं। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन खुद से भी लिख के आप इलेक्ट्रॉन को बाहर कर सकते हैं, मिल जाएगा आपको। आसान क्वेश्चन है। Eighth number, which is the longest period in the periodic table. Longest period in the periodic table कौन है बच्चे? तो सिक्स्थ, जो सिक्स्थ पीरियड है, सात पीरियड होता है जिसमें सिक्स्थ पीरियड जो है सबसे लॉन्गेस्ट पीरियड है, ध्यान रखेंगे, ऑप्शन सी सही है। Ninth number, the value of magnetic quantum number of the last electron of chlorine atom. Chlorine atom का जो लास्ट इलेक्ट्रॉन किसमें फुलफिल होता है बच्चे? थ्री पी फाइव। क्लोरीन का आपको एटॉमिक नंबर पहले पता चल करना होगा तो सेवनटीन होता है, सेवनटीन होता है, सेवनटीन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखिए बच्चे, one S two, two S two, two P six, three S two, three P five. तो लास्ट इलेक्ट्रॉन किसमें बच्चे? थ्री पी फाइव में, ठीक है। तो last electron magnetic quantum number किसको कहते हैं? मैग्नेटिक क्वांटम नंबर जिसको स्मॉल एम जो रिप्रेजेंट करते हैं बच्चे, वो क्या होगा? जीरो होगा, क्योंकि एस पी, पी में है बच्चे, पी के लिए एल कितना होता है? पी के लिए एल जीरो होता है, तो एल जीरो होता है तो एल जब जीरो हुआ तो एम का वैल्यू क्या होता है? Zero plus one minus one, तो जो अंतिम वाला होगा जीरो वाला में जाएगा। अंतिम वाला का एम क्या होगा बच्चे? पी में तीन सबसेल है, पी, पी को जब थ्री पी फाइव को अब कीजिएगा, एक जगह माइनस वन, एक जगह प्लस वन, एक जगह जीरो में, ठीक है, ये एम का वैल्यू होगा। तो अंतिम इलेक्ट्रॉन इसमें जाएगा बच्चे, तो एम बराबर कितना हो जाएगा? जीरो, ध्यान रखेंगे, ऑप्शन बी सही है, नाइन्थ का बी। जहाँ बच्चे एक्सप्लेन करने की जरूरत है हम एक्सप्लेन कर रहे हैं। ये सभी सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, चाहे BSc part 1 वाले हो या पार्ट 2 वाले हो या पार्ट 3 वाले हो बच्चे, सभी के लिए इनऑर्गेनिक आपको कितना इनऑर्गेनिक आपका नॉलेज है रिवीजन कर लीजिए, आपके लिए बेटर ही रहेगा बच्चे, ठीक है। सभी क्वेश्चन को हम अच्छे से एक्सप्लेन कर रहे हैं तो आपका इसमें और कंसेप्ट भी क्लियर हो जाएगा, सीखते रहें। Tenth number, the value of all the four quantum number of last electron of carbon atom will be. Carbon atom के लास्ट इलेक्ट्रॉन का क्वांटम नंबर क्या होगा बच्चे, निकलना है एन एल एम, सभी आपको लिखना है। तो सबसे पहले आप क्या लिख ले, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कार्बन का कितना होता है, छः इलेक्ट्रॉन होता है बच्चे, one S two, two S two, two P two, okay. Two P two में देखिए एन इक्वल टू तो टू हो गया, ये टू क्या बता रही है, एन बता रहा है, पी है, पी से हमको एल पता कर सकते हैं, तो पी कितना हो जाएगा बच्चे, पी हो जाएगा वन, पी के लिए एल कितना होता है, वन होता है, जब एल वन हो गया तो एम कितना होगा बच्चे, माइनस वन जीरो और प्लस वन, तो लास्ट इलेक्ट्रॉन वाले हमेशा जीरो में ही जाते, तो ऑप्शन डी सही है। N equal to two, L equal to one, M equal to zero, S equal to minus one by two, okay. Eleventh number, for the D five system spin multiplicity will be, direct question है डी फाइव सिस्टम के लिए स्पिन मल्टीप्लिसिटी क्या होता है, तो सिक्स होता है बच्चे, ध्यान रख सकते हैं, direct six. Twelfth number, in a given atom two such type of electron can not be found having their all the four quantum numbers be identical, this is related with.
किसी भी गिवन एटम में two such atoms, two such type of electron can not be found having there all the four quantum numbers. कोई भी दो इलेक्ट्रॉन का क्वांटम नंबर सेम नहीं हो सकता है बच्चे, कोई भी दो इलेक्ट्रॉन का क्वांटम नंबर सेम नहीं हो सकता। ये कौन बोला था बच्चे? पॉली एक्सक्लूजन प्रिंसिपल। यही बोलता है कि किसी भी दो, किसी भी दो इलेक्ट्रॉन का क्वांटम नंबर कभी भी सेम नहीं हो सकता है, ठीक है। तो ये पॉली का स्टेटमेंट है, ऑप्शन बी सही है। थर्टींथ है, in an empty orbital electron enter singly thereafter start pairing, this is related with. किसी एम्प्टी ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन पहले हम सिंगली भरते हैं, आप हमें भी भरते हुए देखेंगे बच्चे, तो पहले हम एक एक करके भरते हैं, उसके बाद हम पेयरिंग करना शुरू करते हैं। ये किसका रूल है तो बच्चे हुंड्स का। हुंड्स सबसे पहले यही बताया था। मान लीजिए हमको टू पी फाइव भरना है, टू पी फाइव भरना है तो मतलब पी में पाँच इलेक्ट्रॉन को भरना है, टू पी में पाँच इलेक्ट्रॉन को भरना है, तो सबसे पहले सिंगल भर लिए, एक दो तीन, फिर पेयरिंग करना स्टार्ट करेंगे। पहले सभी एम्प्टी ऑर्बिटल को एक एक करके भरेंगे बच्चे, जब सभी में एक एक भर जाएगा तब उसको हम पेयरिंग करते हैं। ये किसका रूल है तो बच्चे ये हुंड्स ने बताया था, ठीक है। हुंड्स का ये प्रिंसिपल है, ओके। प्रिंसिपल सबसे क्वेश्चन आता है क्वेश्चन एटॉमिक स्ट्रक्चर से, आपको ये सब ध्यान रखना चाहिए। सभी टॉपिक को बच्चे एक्सप्लेन कर रहे हैं, सुनते रहें, अंत तक देखें, आपका नॉलेज में गेन ही होगा बच्चे, ठीक है। अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ चैनल को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें बच्चे। बहुत सारे बच्चे चैनल तो देख लेते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। बच्चे बने रहें। फ्यूचर में भी अगर आपका एग्जाम जब भी होगा lnmu का या कोई भी यूनिवर्सिटी का, अगर क्वेश्चन कहीं से आता है, उपलब्ध होता है, तो हम सबसे पहले आपको इसी चैनल पे वीडियो अपलोड करेंगे ताकि आपको सुविधा हो जाए वहाँ पर बनाने में। और व्हाट्सअप पे भी जुड़ जाएँ कि मान लीजिए व्हाट्सअप पे भी हम मैसेज कर सकते हैं आपको, ठीक है बच्चे। तो प्लीज़ हमारे चैनल से जुड़ जाएँ। स्टडी मटेरियल, बहुत सारे स्टडी मटेरियल इसमें पहले से अपलोडेड है, आप वहाँ जाके आप online study कर सकते हैं, कहीं और आपको जाने की ज़रूरत नहीं है। आपका अगर वेकेशन टाइम भी है, छुट्टी का समय भी है, तो घर पे बैठ के आप चैनल खोल के आराम से पढ़ सकते हैं। सारा स्टडी मटेरियल यहाँ पर अपलोडेड है, कोई चीज़ अपलोडेड नहीं है, कोई और आपका सब्जेक्ट है तो प्लीज़ आप हमारे, हमको उसके बारे में बताएँ, हम उसके बारे में भी आपको वीडियो अपलोड कर देंगे बच्चे। फिलहाल देखते हैं fourteenth number, according to whom electrons move in elliptical orbit. किसने कहा था कि इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रिकल ऑर्बिट में मूव करता है बच्चे? तो ये सोमरफेल्ड का स्टेटमेंट है। Sommerfeld, electron moves in electrical elliptical field orbit, Sommerfeld का स्टेटमेंट है। फिफ्टींथ है, which is a silvery white metal. Silvery white metal कौन होता है? तो निकेल। निकेल एक सिल्वरी वाइट मेटल होता है बच्चे। निकेल कभी देखे होंगे तो एकदम चांदी की तरह वाइट होता है, चांदी की तरह वाइट होता है कौन बच्चे? Nickel. Sixteenth, horn silver is, horn silver क्या होता है? तो A G C L, A G C L horn silver है जो किसका ओर है बच्चे? सिल्वर का, सिल्वर का एक ओर है, अयस्क है horn silver.
Seventeenth, A G N O three is called, A G N O three को और क्या कहते हैं तो लूनार कॉस्टिक। क्या कहते हैं बच्चे? लूनार कॉस्टिक। डायरेक्ट क्वेश्चन ये सब पूछा जाता है, डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाएगा आपको, ग्रेजुएशन में तो आता ही है ऑब्जेक्टिव में। कभी आप एमएससी का तैयारी करेंगे, एमएससी chemistry entrance exam के लिए, चाहे ड्यू का तैयारी करें बच्चे या हैदराबाद यूनिवर्सिटी का या कोई भी बाहरी यूनिवर्सिटी का आप तैयारी करते हैं तो ये सब डायरेक्ट क्वेश्चन आता है, क्योंकि यही सिलेबस है, बीएससी के सिलेबस से ही वहाँ एंट्रेंस एग्जाम में भी पूछा जाता है। ठीक है, अपने अनुभव से बता रहे हैं, प्रीवियस ईयर सारा क्वेश्चन हमारे पास है, यदि आपको चाहिए तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं बच्चे, मैं हमको प्रोवाइड कराएंगे आपको। हमारे चैनल से आप जुड़े रहे बच्चे। एटीन्थ है बोरेक्स इज, बोरेक्स क्या होता है बच्चे तो बोरेक्स का जो फॉर्मूला है N A two B four O seven dot ten S two, याद कर ले N A two B four O seven dot ten S two O, borax सही होता है। Nineteenth number which is called inorganic benzene, inorganic benzene किसको कहते हैं तो बोराजोल, बोराजोल को इनऑर्गेनिक बेंजीन के नाम से भी जानते हैं, बोराजोल। डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है बच्चे ये सब। रेड लीड इज ट्वेंटी है, रेड लीड क्या होता है बच्चे तो P B three O four को रेड लीड भी होते कहते हैं, P B three O four को रेड लीड भी कहते हैं। Twenty first chrome yellow is, chrome yellow किसको कहते हैं तो P B C R four, P B C R four को क्रोम येलो भी कहते हैं, सी ऑप्शन सही है। Twenty two number orthoboric acid is, orthoboric acid किसको कहते हैं बच्चे तो S three B O three को, orthoboric acid S three B O three को कहते हैं ऑर्थोबोरिक एसिड, याद रखेंगे S three B O three को ऑर्थोबोरिक एसिड भी कहते हैं। Twenty three number when diborane is heated with ammonia, जब डाइबोरेन को अमोनिया गैस, डाइबोरेन मतलब क्या बच्चे B two H six, B two H six को डाइबोरेन कहते हैं। जब डाइबोरेन को अमोनिया के साथ हीट किया जाता है हाई टेम्परेचर पर, देन विच इज फॉर्म्ड, तो क्या बनता है बच्चे यही बनता है इनऑर्गेनिक बेंजीन, या जिसको कहते हैं अभी जो पढ़े थे बोराजोल, इनऑर्गेनिक बेंजीन या बोराजोल। ठीक है बच्चे, इसी को जब डाइबोरेन को अमोनिया के साथ हाई टेम्परेचर पर हीट करते तो इनऑर्गेनिक बनता है, जिसको बोराजोल भी कहते हैं। Twenty four T ten bond is present in which of the following, ten bond किस में प्रेजेंट होता है बच्चे तो डाइबोरेन में, diborane B two S six में टेन बॉन्ड भी प्रेजेंट होता है। Twenty five number which is correct है, इसमें से करेक्ट क्या है तो आईपी सबसे क्या कहते हैं बच्चे, मतलब कि हायर आईपी, हायर आईपी अपने लोअर आईपी से हमेशा ज़्यादा ही होता है बच्चे। थर्ड आईपी किसी का भी थर्ड आईपी उसके सेकंड आईपी से और फर्स्ट आईपी से ज़्यादा ही होगा बच्चे, क्योंकि आईपी में आयनाइजेशन पोटेंशियल क्या होता है, हम इलेक्ट्रॉन निकालते हैं, इलेक्ट्रॉन निकालते हैं तो जैसे ही एक इलेक्ट्रॉन निकालिएगा तो वो तो हो सकता है कि इनर्ट गैस कॉन्फ़िगरेशन अगर अचीव कर लिया तो उसको और एनर्जी देना पड़ेगा बच्चे, उसके अलावा फिर और इलेक्ट्रॉन निकालते हैं तो और एनर्जी देना पड़ेगा, तो जितना ज़्यादा इलेक्ट्रॉन निकालिएगा उतना ज़्यादा आयनाइजेशन एनर्जी आपका बढ़ते जाएगा। तो हायर आईपी हमेशा लोअर आईपी से बड़ा होता है। तो डायरेक्ट ऑप्शन बी देखिए, third IP greater than second IP greater than first IP. ठीक है बच्चे।
नेक्स्ट देखते हैं twenty six number, mathematically the value of electronegativity is. Electronegativity का वैल्यू कहाँ से निकालते हैं? तो पॉलिंग एक स्केल दिया था जिसको पॉलिंग स्केल भी कहते हैं बच्चे, वो है ionization potential plus electron affinity upon five point six से डिवाइड कर दे तो आपको इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की वैल्यू आ जाएगा। सबसे मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट के बारे में पूछ देगा बच्चे तो फ्लोरीन होता है, most electronegative element fluorine, second most तो ऑक्सीजन, फ्लोरीन का होता है फोर, ऑक्सीजन का होता है थ्री पॉइंट फाइव। ध्यान रखें, डाटा सभी हम साथ साथ बता रहे जा रहे हैं बच्चे, तो प्लीज़ हमारे चैनल को अभी तक लाइक नहीं किया तो प्लीज़ लाइक भी कर दें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को देखें, बार बार देखें, रिवीजन करें बच्चे। एज इट इज़ क्वेश्चन ऐसे ही रिपीट हो जाते हैं, जो आपका एग्जाम होगा इसमें ऐसे चाहे पार्ट वन का हो या पार्ट टू का हो, एज इट इज़ क्वेश्चन इसमें से रिपीट हो जाते हैं बच्चे। तो देखें और अच्छे से देखें, कंसेप्ट भी क्लियर करते हैं हम साथ साथ। The ionization potential of nitrogen is, nitrogen का आयनाइजेशन पोटेंशियल ऑक्सीजन से ज़्यादा होगा। ये क्यों होगा बच्चे? देखिए नाइट्रोजन में क्या होता है बच्चे, अगर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लेके तो one S two, two S two, two P three, one S two, two S two, two P three. Oxygen का होता है one S two, two S two, two P four. और हमेशा पढ़ाया जाता है कि हाफ फील्ड, पी में छः इलेक्ट्रॉन फील्ड होता है बच्चे, तो तीन को हो गया तो हाफ फील्ड, हाफ फील्ड वाले हमेशा हाफ फील्ड वाले का आयनाइजेशन पोटेंशियल ज़्यादा ही होता है। तो पी थ्री का पी फोर से ज़्यादा होता है, जिस, जिस प्रकार से पी टू का पी वन से, पी टू का एस टू का पी वन से ज़्यादा होता है, उसी प्रकार से पी थ्री का पी फोर से ज़्यादा होता है। इसलिए नाइट्रोजन का जो आई पी है ऑक्सीजन से ज़्यादा होता है। तो हम लॉजिक से भी बता दिए बच्चे, आशा करता हूँ आप अच्छे से समझ गए होंगे, क्योंकि नाइट्रोजन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में टू पी थ्री आता है, ऑक्सीजन में टू पी फोर आता है, पी थ्री का पी फोर से ज़्यादा होता है। आप ध्यान रखें, ठीक है, जहाँ जहाँ भी पी थ्री आएगा वो पी फोर से ज़्यादा ही होगा उसका आई पी, ध्यान रखेंगे। Twenty eight, which can exist, इसमें से कौन है जो एग्जिस्ट कर सकता है? तो हीलियम प्लस टू ये एग्जिस्ट कर सकते हैं, क्यों? क्योंकि इसमें बच्चे तीन ही इलेक्ट्रॉन है, तीन वाला इलेक्ट्रॉन एग्जिस्ट करेगा। यहाँ पर चार इलेक्ट्रॉन है, दो में से दो कैंसिल हो जाएगा तो जीरो, नियॉन दस माइनस दस कैंसिल हो जाएगा, इसलिए ये भी एग्जिस्ट नहीं करेगा, हीलियम प्लस टू एग्जिस्ट करेगा। Twenty nine, phosphorus exist as, phosphorus किस फॉर्म में एग्जिस्ट करता है? तो maximum P four, phosphorus exist as P four. Thirty, the structure of sulphur is, sulphur का स्ट्रक्चर किस प्रकार का है बच्चे? एसिड सल्फर स्ट्रक्चर का भी देखे होंगे तो उसको कहते हैं पक्कड रिंग स्ट्रक्चर। क्या कहते हैं बच्चे? पक्कड रिंग स्ट्रक्चर या क्राउन शेप भी कहते हैं, ठीक है। तो बी ऑप्शन सही है, डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है, ध्यान रखेंगे। Thirty first, which is electron deficient compound, इसमें से कौन है जो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट कंपाउंड है? तो डाइबोरेन। डाइबोरेन जो बी टू एस सिक्स है बच्चे, इसका ऑक्टेट कंप्लीट नहीं है, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट कंपाउंड है।
Thirty two which compound is covalent, इसमें से कौन जो है कोवेलेंट है तो एस एन प्लस फोर एक कोवेलेंट कंपाउंड है। थर्टी थ्री ये सब डायरेक्ट क्वेश्चन है बच्चे, तो थोड़ा जल्दी जल्दी देखें। विच इज़ लीनियर, इसमें से लीनियर कौन है, हाइब्रिडाइजेशन से क्वेश्चन है तो X E F two, X E F two का अगर हम हाइब्रिडाइजेशन निकालें तो बच्चे क्या होगा, दो सिग्मा प्लस तीन लोन पेयर, दो सिग्मा प्लस तीन लोन पेयर होता है S P three D, S P three दो सिग्मा प्लस तीन लोन पेयर वाले को लीनियर कहते हैं, वही है X E F two, X E F two दो सिग्मा तीन लोन पेयर, ये लीनियर होता है, ध्यान रखेंगे, आसान क्वेश्चन है। Thirty four A G is extracted by, silver को कहाँ से एक्सट्रैक्ट किया जाता है तो साइनाइड मेथड, मेटलर्जी में ए जी को साइनाइड प्रोसेस से ए जी को एक्सट्रैक्ट किया जाता है, A G is extracted from cyanide method. Thirty five which has full filled d orbital, किसके पास फुल फील्ड डी ऑर्बिटल है, आसान क्वेश्चन है, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख के सबका पता किया जा सकता है। ऑप्शन ए कॉपर सही है, क्योंकि कॉपर में क्या होता है three D ten four S two, तो डी कंप्लीट है, three D ten four S two. Iron का चेक करें, आयरन में थ्री डी सिक्स होता है, निकेल थ्री डी एट होता है, क्रोमियम थ्री डी फाइव होता है, तो किसका फुल फील्ड डी है बच्चे, कॉपर, ऑप्शन ए सही है। Thirty six which is monoatomic, इसमें से कौन है जो मोनोएटॉमिक है, तो हीलियम एक मोनोएटॉमिक है, ऑक्सीजन हमेशा ओ टू के फॉर्म में होता है, डायटोमिक होता है, नाइट्रोजन भी एन टू के फॉर्म में होता है, और सल्फर तो एस एट के फॉर्म में होता है, जो क्रॉन शेप या पकड़ रिंग स्ट्रक्चर जिसको कहते हैं, तो हीलियम मोनोएटॉमिक एग्जिस्ट करता है। Thirty seven which is a reducing agent, इसमें से रिड्यूसिंग एजेंट कौन है, तो सल्फर डाइऑक्साइड एच टू एस जो है रिड्यूसिंग एजेंट है, K M N four K two C R two seven ये सब ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। Thirty eight C P by C V ratio of monoatomic gases, monoatomic gas का C P by C V ratio कितना होता है, one, one point six six, ध्यान रखेंगे one point six six C P by C V. एक ये भी पूछा है C P minus C V क्या होता है बच्चे, तो आर होता है, सी पी माइनस सी वी, जिसको मेयर्स रिलेशन भी कहते हैं। Thirty nine total number of lone pair of electron present in X E F E, total number of lone pair electron present in X E F six होना चाहिए, ये इनकरेक्ट क्वेश्चन है बच्चे, इसको नहीं देखें क्योंकि एक्स ई एफ फोर भी हो सकता है, एक्स ई एफ सिक्स कोई पूरा कंपाउंड होगा तब तो पता चलेगा, तो ये इनकरेक्ट क्वेश्चन है, इसको छोड़ें, नेक्स्ट देखते हैं। Forty one number, the value of magnetic quantum number of the last electron of chlorine atom, पहले भी रिपीट कर चुके हैं, जीरो। जब आप फिर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे बच्चे थ्री पी फाइव आएगा, थ्री पी फाइव में पी, पी में माइनस वन प्लस वन और जीरो भी आएगा, तो लास्ट इलेक्ट्रॉन को जीरो में ही फिल करेंगे तो मैग्नेटिक क्वांटम नंबर जीरो हो जाएगा। Forty two the oxidation number of nickel in N I C O four, nickel का ऑक्सीडेशन स्टेट क्या होगा, ऑक्सीडेशन नंबर क्या होगा, तो जीरो, क्योंकि कार्बोनाइल का ऑक्सीडेशन स्टेट भी बच्चे जीरो होता है। कार्बोनाइल क्या है, न्यूट्रल लिगेंड है, तो इसमें कोई चार्ज है ही नहीं, तो निकल पे भी कोई ऑक्सीडेशन स्टेट नहीं होगा, जीरो होगा। Forty three the oxidation number of manganese in K M N O four, आराम से निकाल सकते हैं, के एम फोर, चार दूनी आठ में से एक गया तो सात, प्लस सेवन होना चाहिए क्योंकि ऑक्सीजन चार है बच्चे, चार ऑक्सीजन है तो ऑक्सीजन पर माइनस टू होता है, तो चार दूनी आठ टोटल माइनस एट हुआ तो प्लस वाला भी सात होना, प्लस वाला भी आठ होना चाहिए, जिसमें पोटेशियम का प्लस एक है तो मैग्नीज का प्लस सात होना चाहिए, तो कोई ऑप्शन नहीं है तो डी ऑप्शन सही है, प्लस सेवन होना चाहिए option. Forty four, at ordinary temperature nickel carbonyl is a, ordinary temperature nickel carbonyl एक कलरलेस लिक्विड होता है, ओके ध्यान रखेंगे। Forty five, last but not the least, according to Planck's theory, Planck's theory के अनुसार क्या होता है बच्चे, E is equal to H mu, जो एनर्जी होता है energy is equal to H mu, ये प्लैंक्स थ्योरी है। यहाँ एच क्या है, एच को जो प्लैंक्स कांस्टेंट भी कहते हैं और म्यू को फ्रीक्वेंसी, ठीक है बच्चे। तो ये पैंतालीस इनऑर्गेनिक क्वेश्चन था, आप कैसा लगा ज़रूर हमें कमेंट्स में बताएं बच्चे, जुड़े रहें। इसके आगे हम ऑर्गेनिक chemistry शुरू करेंगे, चाहे पार्ट वन में हो या पार्ट टू में, आपके लिए बहुत ही बेटर रहेगा। अच्छे से रिवीजन करें, बार बार क्वेश्चन को पढ़ें। मैक्सिमम क्वेश्चन हम कंसेप्ट के साथ भी देख बता दिए हैं, तो आप ध्यान रख सकते हैं। मैक्सिमम क्वेश्चन रिपीट होगा बच्चा, अगर ऑर्गेनिक से इनऑर्गेनिक से क्वेश्चन आएगा तो आता ही है, तो इस सिलेबस से भी क्वेश्चन आएगा, तो आपको ध्यान रखना चाहिए। ओके, प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करें, वहाँ प्रीवियस ईयर का बहुत सारा वीडियो मिल जाएगा बच्चे, वहाँ से आप देख सकते हैं। व्हाट्सएप पर भी जुड़ जाए। धन्यवाद।